परिंदों को मंजिल मिलेगी यकीनन, ये फैले हुए उनके पर बोलते हैं। खामोश रहते हैं ज़माने में कुछ लोग, ज़माने में उनके हुनर बोलते हैं। गांव का अंचल है, छोटा सा गांव है, कोलायत तहसील बीकानेर ज़िले का दियातरा गांव। और मेरे पीछे आप जो देख रहे हैं ये है एक ऑटो। हम एक ऑटो ड्राइवर टेकचंद जी के घर पे पहुंचे हैं। कारण है इनके बेटे ने अट्ठानवे पॉइंट बीस प्रतिशत अंकों के साथ पूरे राजस्थान में अपनी काबिलियत की धमक गुंजाई है। आइए अंदर चलते हैं। एक साधारण घर है, राजकीय जो स्कूल है, सरकारी स्कूल में पढ़ करके सरकारी स्कूल में पढ़ करके जिस तरह से पूरे राजस्थान में भोजराज ने नाम कमाया है, और इसलिए हम उनसे खास मुलाकात करने के लिए आए हैं और आपको भी मिलवाते हैं कि किस तरह से उसने तैयारियां की। यह है दियातरा गांव, कोलायत तहसील बीकानेर ज़िले का टेकचंद जी का घर, जिनके बेटे ने राजस्थान में अपनी काबिलियत की गूंज बनाई है। अट्ठानवे पॉइंट बीस प्रतिशत अंकों के साथ बीकानेर ज़िले को टॉप किया है। यह है टेकचंद जी नायक का परिवार। आज बहुत जश्न और खुशी का मौका है कि साधारण परिवार के बेटे ने, टेकचंद जी के बेटे भोजराज ने पूरे राजस्थान में एक शानदार रैंक हासिल की है। आदमी की काबिलियत किसी संसाधनों की मोहताज नहीं होती, ये साबित किया है दियातरा के भोजराज ने। बड़ी बड़ी स्कूलों और बड़े बड़े कोचिंग सेंटरों में पढ़ने वाले उन सभी को पीछे छोड़ते हुए भोजराज ने एक सरकारी स्कूल में, एक छोटे सा गांव है दियातरा कोलायत तहसील का, और उस छोटे से गांव के एक सरकारी स्कूल में पढ़ करके भोजराज ने अट्ठानवे पॉइंट बीस अंक प्राप्त किए हैं और पूरे बीकानेर ज़िले को टॉप किया और राजस्थान में सेकंड रैंक रही है। ऐसे होनहार बालक जो कि एक साधारण घर से है, बिल्कुल एक साधारण छोटा सा घर है, गांव के लोग हैं, और जिनके पिताजी जो पहले टैक्सी चलाया करते थे और आजकल अब मजदूरी किया करते हैं क्योंकि टैक्सी भी अब उनकी ख़राब हो चली है। ऐसे एक साधारण घर से, एक गुदड़ी का लाल जिसे हम कह सकते हैं, एक साधारण घर से और साधारण माहौल से, ग्रामीण अंचल से पढ़ लिख कर एक साधारण घर से अपनी पहुंच को आगे बढ़ा रहा है भोजराज। और हम स्वागत करते हैं, बहुत बहुत बधाइयाँ देते हैं। आपने बीकानेर ज़िले को टॉप किया है, पूरे राजस्थान के लोग अब आपकी ओर देख रहे हैं। एक साधारण गाँव में और एक सरकारी स्कूल में पढ़कर किस तरह से आपने तैयारियां की, ये क्या सीक्रेट है आपका?
सर, मैंने अपने गुरु गुरुजनों का कहना माना और उन्हीं के मार्गदर्शन पर मैंने पढ़ाई की और ज़्यादा से ज़्यादा मैंने पढ़ने की और अपनी मातृभाषा में याद करने की कोशिश की, तो मैं इस सफलता को हासिल कर पाया।
तो इस सफलता के लिए आपने उम्मीद की थी कि मैं अट्ठानवे पॉइंट बीस प्रतिशत अंक ले पाऊंगा, या इससे ज़्यादा थी या कम थी, किस तरह की उम्मीद?
नहीं, मुझे इतनी उम्मीद नहीं थी, मुझे सिर्फ चौरानवे या तिरानवे तक की उम्मीद थी, लेकिन
लेकिन लेकिन भगवान ने और भी आपको अच्छा ही दिया है। तो तैयारी जो आपकी थी, आपने किस तरह से तैयारी करते थे जब आप शुरू से पढ़ते थे, या किस तरह से क्या तैयारियां करते थे?
मैं किताबें पहले किताबें पढ़ता, किताबों को पढ़ के मैं अपनी मातृभाषा जहाँ जहाँ अपने यहाँ पर तो मारवाड़ी बोलते उसे उस भाषा में याद करने की कोशिश करता तो वो मुझे जल्दी याद हो जाती।
अच्छा, आप जैसे किताबें हिंदी में होती है, आप उसको मारवाड़ी में बना लेते अपने हिसाब से।
मारवाड़ी में बना अपने हिसाब से बना के याद कर लेता।
बिल्कुल, ये देखिए अपने हिसाब से अपनी भाषा में बना करके उसको सरल कर लेते थे ताकि वो और भी अच्छी तरह से याद हो सके। तो इस तैयारी के लिए जैसे स्कूल में आपके जैसे सिलेबस जो होता है, वो जैसे सिलेबस कब तक पूरा हो गया था और फिर किस तरह से रिवीजन या क्या तैयारियां चल रही थी?
सिलेबस दिसंबर तक पूरा हो गया था, बाद में टेस्ट सीरीज चालू हो चुकी थी।
अच्छा, किस तरह से पढ़ाते थे आपको स्कूल में? जैसे हर हफ्ते टेस्ट होता था या क्या सिस्टम क्या था?
टेस्ट तो बाद में चालू किए, पहले कोर्स कंप्लीट करवाया और सर भी अच्छे पढ़ाते थे वहाँ पर।
कोर्स कंप्लीट कराया, उसके बाद में बार बार रेगुलर टेस्ट लेते रहते।
हाँ, रेगुलर टेस्ट लेते थे।
तो अब आपको कैसा लग रहा है? अब आपको लोग बधाइयाँ दे रहे हैं। बीकानेर ज़िला बहुत बड़ा ज़िला है और उसमें मतलब आप सबसे ज़्यादा हाई रैंक हैं, और एक साधारण घर से मैं कहता हूँ शायद आपको बहुत ज़्यादा संसाधन भी नहीं मिलने पढ़ने के लिए, या कोई और भी आप कुछ और भी करते थे तैयारियों के लिए स्कूल के अलावा?
स्कूल के अलावा मैं सिर्फ पढ़ने के अलावा और खेत में या जब काम होता तब काम करता। और
अच्छा, खेत में भी काम करते थे?
हाँ।
अच्छा, तो खेत में जैसे क्या यहाँ पर खेती होती है आपके यहाँ पे?
हाँ, खेती होती है।
किस चीज़ की?
अभी रबी की फसल थी, तारा मीरा, उसकी खेती थी।
तारा मेरा की खेती थी।
हाँ।
तो गांव आप मतलब जैसे आपने पिताजी के साथ खेतों में भी काम करते थे?
हाँ, काम करता था मैं खेतों पर।
बिल्कुल, ये देखिए गांव में खेतों में काम करते हुए और इन्होंने जो जो रैंक हासिल की है वो बाकायदा काबिल तारीफ़ है। और ज़रूरत है सीख लेने की, अपने अंदर आत्मविश्वास जगाने की। हर बच्चे को ज़रूरत है सीख लेने की, आत्मविश्वास जगाने की, क्योंकि वो भी कुछ कर सकता है। आप क्या मानते हैं कि सफल होने के लिए आदमी में क्या होना चाहिए?
सफल होने की खुद की लगन और मेहनत होनी चाहिए बस।
लगन और मेहनत होनी चाहिए। बिल्कुल। तो थोड़ा सा ये बताएं कि जैसे आप सिलेबस जो किताबें जो हमारे कोर्स की होती है उनको पढ़ने के अलावा कुछ और भी पढ़ते थे? इंटरनेट या कोई और साधनों से भी कोई कोचिंग या ट्यूशन, कुछ और भी साधन आप मतलब सहायता लेते थे?
नई कक्षा में गुरुजन पढ़ा देते थे, उसके बाद मैं उसे वापस रिपीट कर ला और अपनी भाषा मतलब मारवाड़ी में याद करने की कोशिश करता। उसके अलावा मैंने मैंने ट्यूशन कोचिंग कुछ नहीं ली।
कोई कोई ट्यूशन कोचिंग कुछ नहीं? बिल्कुल, कोई ट्यूशन किसी प्रकार की कोई कोचिंग नहीं ली। थोड़ा सा बैक रिजल्ट भी बताएं आपका किस तरह से रहा है, आपने टेंथ में किस तरह की क्या परसेंटेज रही थी?
मैंने टेंथ में eighty three point six seven percent लिए थे।
यानी उससे आपने बहुत अच्छा ग्रोथ किया है टेंथ से।
मैंने टेंथ से अच्छा ग्रोथ किया अभी।
तो मतलब पहले उसको सोच लिया था कि भाई टेंथ से अपने को और आगे निकलना है?
आ, जब कुछ प्रतिभा को सम्मानित किया जा रहा तब सोच लिया कि इनसे आगे निकलना है बस अब।
अच्छा अच्छा, किसी प्रतिभा सम्मान समारोह में आप गए?
हाँ।
कहाँ, स्कूल में?
स्कूल में वार्षिकोत्सव वार्षिकोत्सव था।
वार्षिकोत्सव में प्रतिभाओं का जब अच्छे नंबर लाने वालों का सम्मान किया जा रहा था, तब आपने वहाँ पे ये सोचा कि एक दिन मेरा भी इसी तरह से।
हाँ।
बिल्कुल, ये देखिए जज्बे को इनके सैल्यूट करता हूँ, प्रतिभाओं को देख करके, और इसीलिए हम भी इस तरह के कार्यक्रम बनाते हैं कि ऐसी प्रतिभाओं को देख करके दूसरी जो प्रतिभाएं हैं उनमें भी हौसला बढ़े और वो भी कोशिश करें आगे बढ़ने की, ज़िंदगी में कुछ और बेहतर करने की। तो आगे आपका क्या लक्ष्य रहेगा कि आपने यहाँ पर बहुत अच्छा प्रदर्शन आपने किया है, तो अब आगे आप क्या करना चाहेंगे?
आगे मेरे गुरुजन और माता पिता जो सजेस्ट करेंगे मैं उसके हिसाब से ही तैयारी करूँगा।
नहीं तो आपने कुछ ऐसे टारगेट नहीं बनाया कि मुझे क्या बनना है ज़िंदगी में, क्या बनना चाहते हैं?
मैं सिविल सर्विसेज की तैयारी करना चाहता हूँ।
सिविल सर्विसेज यानी यू पी एस सी?
हाँ।
यू पी एस सी में क्या बनना चाहेंगे, आई ए एस, I P S या क्या?
आई ए एस।
आई ए एस बनेंगे मतलब, और आई ए एस ही क्यों बनेंगे?
क्योंकि सर हमारे समाज में कोई ज़्यादा जन सुनवाई करने वाला नहीं है।
अच्छा।
और उनके कम कहीं कहीं पर ऐसे अन्याय भी होते हैं, तो उनकी कोई जन सुनवाई नहीं करते, इसलिए मैं आई ए एस की तैयारी करना चाहता
अच्छा, गांव के लोगों की आवाज़ आप शहरों तक पहुंचाने की या प्रशासन तक पहुंचाने के लिए आप?
हूँ। हाँ।
बिल्कुल। तो ऐसा एक कोई व्यक्ति या ऐसा कोई रोल मॉडल जिसे अपन कहते हैं कि भी कोई ऐसा कोई आई ए एस जिसको आपने देखा हो टी वी में या आपने कोई मोबाइल पे देखा हो और उसकी तरह आप बनना चाहते हो, उससे आप मतलब प्रभावित हुए हो कि यार ऐसा कुछ हुआ?
मैं कभी कभी फ़ोन मिलता तो यूट्यूब पे आई ए एस के मोटिवेशनल जो स्पीच थे उन्हें देखा करता था और उनसे मोटिवेट होकर मैंने ये तैयारी करने की सोची।
तो आपके हिसाब से सफलता के लिए क्या कुंजी क्या होती है सफलता के लिए? कोई भी जो लड़का सफल होता है।
सफलता के लिए बड़ी सोच, लगन और मेहनत होनी चाहिए बस।
बड़ी सोच होनी चाहिए। और थोड़ा अपनी पढ़ाई के बारे में बताएं, कितने घंटे पढ़ते थे, किस तरह से पढ़ते थे?
मैं लगभग तीन साढ़े तीन घंटा पढ़ पढ़ता था और मंथली एवरेज देखे तो रेगुलर में मैं दो ढाई घंटे तो पक्का ही पढ़ता था।
और जैसे स्कूल के अलावा आप घर आके जैसे दो ढाई घंटे पढ़ते थे, तो सुबह का समय पढ़ते थे कि शाम का समय?
जब मैं शाम को ही ज़्यादा पढ़ता, सुबह नहीं पढ़ता था। स्कूल में पढ़ के बाद में घर आके रिपीट कर लेता उसे।
घर आके रिपीट करते थे। तो आपके हिसाब से पढ़ने का कोई एक समय नहीं होता?
हाँ।
पढ़ने का कोई समय, किसी के समय किसी समय भी पढ़ा जा सकता है।
किसी भी समय पढ़ा जा सकता है। मतलब आपके हिसाब से बहुत सारा पढ़ना ज़रूरी होता है या थोड़ी देर ध्यान से पढ़ना चाहिए? ये मतलब पढ़ने की क्या पॉलिसी होनी चाहिए, कैसे दिमाग जल्दी कैच करता है?
पढ़ने के लिए सिर्फ एक लगन होनी चाहिए। आप लगन से एक घंटा पढ़ते हो और बिना लगन के आप आठ घंटे पढ़ते हो तो एक घंटा वाला ज़्यादा अच्छा होगा।
एक घंटा वाला भी ज़्यादा असर करेगा।
हाँ,
बिल्कुल, व्यक्ति को ज़रूरत है कि लगन से करे, जो काम करे अपने मन से करे, और जो काम मन से किया जाता है, लगन से किया जाता है, उसमें सफलताएं मिलती भी हैं। और साधारण परिवार है, मैं इनके मम्मी और पापा से भी मिलवाऊंगा, किस तरह से उन्होंने अपने बच्चे को तैयार किया कि वो बच्चा आगे लगन से आगे बढ़ सके। थोड़ा अपना परिवार का परिचय बताएं, जैसे कितने लोग हैं आप परिवार में?
मेरे परिवार में पांच लोग हैं। दो मेरे, एक बड़ा भाई है, एक छोटा भाई है, एक मम्मी पापा।
मम्मी पापा हैं। क्या करते हैं मम्मी पापा?
पापा किसान परिवार से ही है, पहले टैक्सी चलाते थे, अभी ख़राब हो चुकी है।
अभी क्या करते हैं? मजदूरी और खेती कर लेते हैं।
अभी मजदूरी करते हैं, खेती बाड़ी का काम करते हैं।
और मम, आपकी माता जी क्या करती हैं?
गृहिणी है, हाउस।
हाउस वाइफ हैं। और जो भाई हैं, भाई वो
भाई एक पढ़ता है बारहवीं में, उन्हीं ने उसने मेरे साथ भी उत्तीर्ण किया है बारहवीं, और वो जो छोटा वाला है वो पाँचवीं में पढ़ता है।
वो पाँचवीं में पढ़ता है। साधारण परिवार है और साधारण परिवार से मतलब जिसे आप कहावत कहते हैं गुदड़ी का लाल, ये वो असली गुदड़ी के लाल हैं जो एक साधारण घर से होकर के बिना किसी संसाधनों के अपनी लगन और अपनी ऊंची सोच और लगन के साथ अपना मुकाम बना रहे हैं। उनके पिताजी टेकचंद जी मेरे साथ में थोड़ी बातचीत करेंगे घर की, घर के माहौल की। तो टेकचंद जी, किस तरह का आपके घर में जैसे माहौल पढ़ाई को लेकर के रहता है, आपके खुद कितने पढ़े हुए हैं?
मैं तो आठवीं क्लास हूँ, आठवीं क्लास हूँ।
आठवीं क्लास में। तो आपके बच्चे ने जिस तरह से शानदार नंबर लिए हैं, पूरे बीकानेर को टॉप किया है, बीकानेर में बड़े बड़े इंस्टीट्यूट भी हैं, बड़े बड़े कॉलेज हैं, सब कुछ हैं, बड़े बड़े कोचिंग सेंटर हैं, तो कितना अच्छा लग रहा है कि आपका बेटा सबसे आगे निकल रहा है?
मेरे को मेरे ऐसे हिसाब में लग रहा है कि भाई अपना बच्चा आगे पढ़ ले रहा। जैसे मैं गरीब घर से हूँ, इतना तो ज़्यादा नहीं पढ़ा सकता था, लेकिन अब जैसे ही इसकी रैंक आगे बढ़ी है तो मन मानस ऐसा ही रहता है भाई पढ़ाएंगे इसको।
हम्म
और मैं तो एक साधारण घर से हूँ, खेती का काम करते हैं वैसे, और मजदूरी करता हूँ।
हम्म बिल्कुल, खेती और मजदूरी करते थे। आपने सोचा था कि आपका बेटा मतलब इतना होनहार हो सकता है, इतनी बढ़िया नंबर ले सकता है?
हाँ, कुछ तो विश्वास था ही, लगन ऐसी थी कि पढ़ो या पढ़ो पढ़ो, ऐसे पढ़ाई की लगन थी।
आप बिल्कुल पढ़ लिख करके कुछ करो।
हाँ, कुछ करो।
बिल्कुल, ये ये मतलब और भी जैसे भाइयों के लिए, सबके लिए भी एक प्रेरणा होगा ये।
हाँ, प्रेरणा होगा मेरे समाज के लिए और मेरे गांव के प्रति।
भाई ये भावना जागृत होगी कि अगर भोजराज इतने नंबर बना सकता है तो अपने भी बनाएंगे।
बिल्कुल बिल्कुल। तो इसको कभी कोई और जैसे पढ़ाई जो स्कूल की पढ़ाई होती है उसके अलावा भी कभी कोई ट्यूशन वगैरह या कोचिंग वगैरह भेजा कभी?
नहीं, ट्यूशन ट्यूशन बनता जाता नहीं है, ये कम जाते, कोई बुला लेता है तो वैसे जाते नहीं, तो घर पर ही पढ़ता है।
घर पर ही पढ़ता था।
जैसे ये था ना कोरोना काल, उसी टाइम में घर पे ही पढ़े थे, उस टाइम स्कूल खुली नहीं थी, नहीं थी खुली थी।
हम्म, हाँ, स्कूल भी नहीं खुली। बिल्कुल, ये भी एक बहुत बड़ी बात रही कि इस बार जो कोरोना काल है उससे भी पढ़ाइयाँ खूब डिस्टर्ब हुई है। तो आपको ऐसा नहीं लगा कि कोरोना का समय जब गुजरा और उसमें पढ़ाई तो अपनी मतलब डिस्टर्ब हुई या उसका फ़ायदा मिला आपको?
पढ़ाई डिस्टर्ब हुई उससे, मैं स्कूल नहीं जा सका और शिक्षकों से पढ़ नहीं सका बस।
तो अगर अगर मतलब कोरोना नहीं होता और आपको एकदम पूरा एकदम एक मौका मिलता तो आप और भी अच्छे लेते।
हाँ, और भी अच्छे मार्क्स ऑब्टेन करता।
बिल्कुल। थोड़े थोड़े अपने मार्क्स भी बताएं, जैसे कौन कौन से आपके सब्जेक्ट हैं आर्ट्स में और कौन कौन से आपके मार्क्स कितने लिए हैं।
आर्ट्स में हिंदी इंग्लिश तो कंपलसरी है, हिंदी में पचानवे है, इंग्लिश में छियानवे, बाकी तीन सब्जेक्ट है पॉलिटिकल, ज्योग्राफी और राजस्थानी साहित्य, उनमें सौ सौ है।
बिल्कुल, सभी में जो ऑप्शनल जितने भी सब्जेक्ट हैं तीनों सब्जेक्ट में हंड्रेड बाई हंड्रेड। ये है ट्वेल्थ आर्ट्स के राजस्थान के सेकंड टॉपर और बीकानेर ज़िले के टॉपर। तो थोड़ा घर का माहौल अब के बारे में बात करेंगे कि जैसे ये घर पे जैसे खाने पीने में कोई चीज़ जैसे इसकी क्या शौक रहता है, कोई चीज़ जैसे कहता है पापा ये लाना वो लाना क्या?
नहीं, वैसे कुछ नहीं है, जैसा हम हम घर से बपरा लेते हैं ना बाजार से, वैसे ही खाना पीता है।
बिल्कुल,
जैसे खेत में काम होता है तो खेती का काम होता है, उस टाइम हरी सब्जी है और कोई वगैरह होती है तो वो चलता है काम। और बाकी जैसे हम ले आता हूँ मैं घर में तो मैं ही हूँ और ले आता हूँ, उसी में कोई संतोष है बस, बाकी कुछ नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल। इनकी माता जी भी देखिए साथ में है। एक जैसे कोई आदमी कुछ विशेष करता है अपने मारवाड़ी में कहते हैं कि भाई कौन सी चक्की को आटो खावे है, ये इतना बढ़िया नंबर लियावे। तो अपन अब बात भी पूछ लेवा कि कौन सी चक्की को आटो है घाले, क्योंकि अपन खा, खास अगर वह विशेष चक्की हुए तो आप लोग भी सगला भी चक्की में आटो खा लो। तो माता जी नमस्कार, कोई विशेष चक्की में आटो आवे, कोई स्पेशल आटो आवे कि इन खुआने के लिए जो इतना बढ़िया नंबर ले आवे है?
घर आटो है, भगवान भगवान दे रखे जो
घर रो आटो है।
है?
कोई भाई भगवान घर रो आटो दे रखे जो कोई नहीं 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 नहीं, स्पेशल कोई खुराक को नहीं।
नहीं, स्पेशल कोई खुराक देनी पड़ेगी टॉपर वाजे <laughs> मतलब आए साधारण आपने गऊ बाजरी रो।
हाँ, गेहूँ बाजरी रो साधारण गेहूँ बाजरी है और जैसो भगवान दे रखे वैसे में टाइम पास हो रही है।
बिल्कुल, मेरे कहने का मतलब है कि स्पेशल जो क्वालिटी होती है वो व्यक्ति के अंदर खुद में होती है, कुछ खाने पीने से कुछ नहीं होता, जो होता है वो अपने बुलंद हौसलों से होता है। अब अब आगे ये जो ज़िंदगी में करना चाहता है, मान लो यू पी एस सी के एग्ज़ाम देना चाहता है, तो आपका किस तरह का सपोर्ट रहेगा बच्चे को?
जैसा आप करना है वैसे ये करेगा, उसकी मर्जी है। जैसे
जैसी मर्जी है, अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेंगे।
मेरी तरफ से मेरी कोशिश है पूरी भाई आप अपना एग्ज़ाम किसी में देना, मेरे तरफ से फ्री है अपना,
हम्म।
अब और जैसे माँ बाप, बहुत सारे माँ बाप हैं जो अपने बच्चों को, सभी बच्चे, सभी माँ बाप भी सोचते हैं कि हमारे बच्चे टॉप करें, हमारे नंबर खूब सारे लेके आए बच्चे। उन माँ बाप के लिए क्या कहेंगे कि बच्चे को, माँ बाप को बच्चे को किस तरह से ध्यान देना चाहिए कि वो बच्चा है जो अपने काबिलियत है जो निखार सके, आगे बढ़ सके, माँ बाप को किस तरह से बच्चे पर ध्यान देना चाहिए?
एक तो ऐसा है मेरे मन में तो जैसा है वैसा मैं बोल देता हूँ, जैसे एक तो खुला खर्चा भी नहीं देना चाहिए और उसके पढ़ता है या ना पढ़ता है उसकी स्थिति देखते नहीं रहना चाहिए। ऐसा ना हो कि वो पढ़ रहा है, कहाँ जा रहा है कहाँ नहीं, ये नहीं होना चाहिए। उसका ध्यान पूरा रखो, स्कूल भी जाओ, ट्राई करो, कैसे समय समय पर चेक करते रहो, तब हाँ तब जब ही वो सक्सेस होगा बच्चा, नहीं तो नहीं होगा।
ध्यान रखो, समय समय पर सब चेक करते रहो कि वो पढ़ाई कर रहा है तो किस तरह कर रहा है। बिल्कुल, मतलब
मैंने भी वैसे ही किया, चेक करता रहा मैं, महीने डेढ़ महीना दो महीना से स्कूल जाता रहा और इनको यही लगन थी कि पढ़ो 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 पढ़ो, ये बात है।
आपकी सफलता के लिए विशेष रूप से आप किसे श्रेय देना चाहेंगे? डेडिकेटेड तो किसे आप कहेंगे कि मेरी सफलता के पीछे उस व्यक्ति का या किसका विशेष रूप से हाथ मानेंगे?
मैं अपने माता पिता, अनुभवी गुरुजनों एवं किताबों को ही मानता हूँ, उन्हीं को श्रेय देता हूँ।
बिल्कुल, सब सभी के एक सामूहिक जो है आपके प्रति हेल्प रहा।
हाँ।
कोई विशेष व्यक्ति जो आपको विशेष अच्छा लगा, वो भी हमेशा जो चाहे गुरुजी में है चाहे माँ बाप में है, कोई ऐसा व्यक्ति जो विशेष आपके दिल के करीब होता है, हमेशा आपकी हेल्प के लिए तैयार रहता है?
हाँ, वो हमारे भूगोल के व्याख्याता है वीरेंद्र प्रताप कड़ेला, उन्होंने मुझ मेरी पूरी मदद की हर एक टॉपिक्स को समझाने में।
उन्होंने आप पे विशेष आपसे स्नेह रहा उसका।
हाँ।
बिल्कुल, ये हैं राजस्थान में एक शानदार रैंक लेने वाले ट्वेल्थ बारहवीं के आर्ट्स के स्टूडेंट जिन्होंने राजस्थान में रैंक हासिल की है, बीकानेर ज़िले को टॉप किया है भोजराज, और ये उनका परिवार, साधारण परिवार दियातरा गांव से। मैं नागेश कुमार कौशिक अपने सहयोगी साथी विश्वदीपक उपाध्याय के साथ आप सभी को जीवन की उन्नति, खूब उन्नति आप करें, इसकी शुभकामनाएं।